दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप कोई भी laptop खरीदना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, क्योंकि हम इस वीडियो में बात करेंगे आपको कौन सी laptop लेना चाहिए, कौन सी स्पेसिफिकेशन में laptop लेना चाहिए। तो दोस्तों हम इस वीडियो में ये टॉपिक पूरा इन डेप्थ कवर करेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। So hi, I am Koustav and you are watching Koustav WiFi. हमेशा की तरह हम एक बात कहेंगे, आप मेरे चैनल में न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए। चलिए वीडियो को आगे बढ़ते हैं। ऑलराइट गाइस, तो आपको फर्स्ट एक चीज आपको क्लियर करना होगा, आपको ये laptop क्यों चाहिए एंड आप उसको कौन सी काम के लिए उस laptop को ले रहे हो, तो इसको आप फर्स्ट क्लियर कर लीजिए। उसके बाद आप सोचिए laptop लेने। laptop का फर्स्ट एंड इंपॉर्टेंट जो चीज होता है वो है CPU। CPU मतलब सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक laptop के लिए। तो आपको कौन सा CPU लेना चाहिए, कौन सा वर्जन लेना चाहिए, कौन सा जनरेशन लेना चाहिए, तो ये हम पूरा डेप्थ में कवर करेंगे। तो दोस्तों फर्स्ट जो आता है वो है इंटेल एंड AMD, ये दोनों प्रोसेसर बेस्ट है। तो इसमें से आप कौन सा चूज करेंगे? तो आपका बजट कम है तो आप फर्स्ट AMD में जा सकते हो, लेकिन 90% जो लोग हैं वो इंटेल के ऊपर काम करता है, इंटेल में जाते हैं, तो आपको इंटेल लेना चाहिए। तो मैं सजेस्ट करूंगा आपका बजट कम है तो आप AMD में भी जा सकते हो। तो उसके बाद जो आता है वो है CPU का जनरेशन। जो प्रोसेसर होता है उसका जो जनरेशन होता है हर साल एक जनरेशन निकलता है। जैसे मान लीजिए i3 एक प्रोसेसर है, उसका एक जनरेशन होता है, first generation, second generation, third, fourth, fifth, six, ऐसे बहुत सारे जनरेशन होता है जो उसको अपडेट करता है। एक क्यों जनरेशन आता है वो है नैनोमीटर। CPU में जो ट्रांजिस्टर रहता है उसमें एक गैप रहता है, तो उसको नैनोमीटर से मापा जाता है। तो उसका जो गैप है वो जितना छोटा रहेगा तो उतना CPU अच्छा होगा, मतलब प्रोसेसर अच्छा होगा। तो दोस्तों जितना कम नैनोमीटर में आपको प्रोसेसर देखने को मिलता है वो बहुत ही अच्छा है एंड उसका प्राइस भी ज़्यादा होता है। एंड जितना कम नैनोमीटर में CPU आपको देखने को मिलता है वो बैटरी कंजम्पशन भी कम करता है, तो इसलिए उसका प्राइस भी ज़्यादा होता है एंड उसका जो जनरेशन है वो बढ़ता जाता है, मतलब 7, 8, 9, 10। अभी 2020 में जो जनरेशन है वो है 10 जनरेशन। तो आपको ये देखना होगा पहले। तो उसके बाद आपको जो देखना है वो है I three, I five, I seven, I nine, ऐसे जो कोर होता है वो आपको पहले देखना होगा। तो उसके बाद आता है AMD। AMD में आपको राइजन जो प्रोसेसर होता है वो आपको देखने को मिलता है, ये बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। तो दोस्तों आपको कोई भी हाई एंड जो laptop है, मिड रेंज का जो laptop है, आप वो लेना चाहते हो तो आप इंटेल भी ले सकते हो एंड राइजन एंड AMD भी ले सकते हो, तो ये बहुत ही अच्छा है। उसके बाद जो आता है वो है रैम। सो दोस्तों computer system में जो सेकेंड जो हार्डवेयर आता है वो है रैम, मतलब रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसका काम क्या होता है, आपका जो भी प्रोग्राम है, जो भी काम है, उसको रीड एंड राइट करना। तो ये जब जितना फास्ट होगा उतना आपके लिए बेहतर होगा। तो अगर आपका कंप्यूटर में i3 processor है एंड उसका जो रैम होगा वो है चार जी बी, चार जी बी रैम आपका i3 processor के लिए इनफ है। अगर आप एट जी बी भी लेते हो तो भी अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उसके ऊपर जाओगे सिक्सटीन जी बी लगाओगे तो वो हैंडल नहीं कर पाएगा I three processor. तो उसके बाद जो आता है आई फाइव, आई फाइव में आपको मिनिमम आपको एट जी बी चाहिए, उसके बाद आप उसको अपग्रेड भी कर सकते हो। एंड उसके बाद जो आता है वो है आई सेवन, आई सेवन में आपको मिनिमम आपको सिक्सटीन जी बी रैम चाहिए ही चाहिए। एंड दोस्तों प्रोसेसर में जो जनरेशन आता है, ऐसे रैम में भी जनरेशन आता है, लेकिन उसको जनरेशन नहीं बोलता है, उसको बोलता है D D R one, D D R two, D D R three, D D R four, D D R five. अभी के टाइम में D D R four and D D R five अभी अवेलेबल है। ये बहुत ही अच्छा रैम है। आपको कोई भी laptop या कंप्यूटर लेना है तो आपको D D R four and D D R five आपको लेना चाहिए। तो यही था रैम के ऊपर टिप्स। तो मैं और भी टेक्निकली जा सकता था, लेकिन मैं चाहता हूं कि आपको सिंपल एंड सरल भाषा में आपको समझाने के लिए। सो इसके बाद आता है स्टोरेज। ये स्टोरेज जो है ये थर्ड नंबर में आता है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है computer system में। तो आपको जब भी computer system लेना होता है उसमें आपको हाइब्रिड स्टोरेज आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि आप अगर हार्ड डिस्क जो होता है, हार्ड डिस्क ड्राइव जो होता है वो अगर लेते हो तो उसमें आपको स्लोअर एक परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, क्योंकि उसमें एक मूवेबल पार्ट रहता है, तो ये बहुत ही स्लोअर होता है। अगर उसको आप अपग्रेड करते हो एस एस डी में तो वहाँ पे आपको स्पीड भी ज़्यादा मिलता है एंड परफॉर्मेंस भी जो है वो भी आपको ज़्यादा देखने को मिलता है। एंड इसमें एक बेहतर जो चीज़ होता है वो है आपका जो विंडोज़ है, जो सिस्टम है, OS है, उसको बूटअप करने का जो टाइम है, एप्लीकेशन जो है वो बहुत ही कम होता है। तो इसलिए ये जो एस एस डी है ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है। तो इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको हाइब्रिड स्टोरेज लेना होगा, मतलब आपको एक S S D one twenty eight G B से स्टार्ट होता है, two fifty six G B जो है एस एस डी वो आप लगा सकते हो। एंड उसके साथ ही साथ आपको वन टी बी जो हार्ड डिस्क होता है एच डी डी उसको आप लगा लेना चाहिए। सो नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है आपका OS. अगर आप OS इनबिल्ट जो माइक्रोसॉफ्ट का जो विंडोज 10 आता है वो आप खरीदते हो laptop के साथ तो आपको 5000 रुपया एक्स्ट्रा देना पड़ता है। एंड आप अगर डॉस जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके साथ लेते हो तो आपको 5000 जो है वो आपका पॉकेट में रह जाता है। तो इसलिए आप जब laptop खरीदना चाहते हो तो आप डॉस वाला जो सिस्टम है वो आप खरीद सकते हो, 4 से 5000 रुपया आपको कम देखने को मिलता है। सो, दोस्तों नेक्स्ट है Display. अगर आपका laptop का Display अच्छा नहीं है तो आपको जो व्यूइंग जो एक्सपीरियंस होगा वो आपको देखने को अच्छा नहीं मिलेगा। तो आपको फर्स्ट जो है वो है एफ एच डी, आपको फुल एच डी जो Display होता है वो आपको लेना चाहिए। आप सेवन ट्वेंटी पी में जो Display मिलता है मतलब एच डी Display वो भी आप ले सकते हो, लेकिन वो अच्छा नहीं होगा। तो दोस्तों आपको नेक्स्ट जो देखना होगा वो है I P S है या एल सी डी है। तो आपको मैं प्रेफर करना चाहता हूँ कि जो I P S display है वो आपको लेने के लिए, क्योंकि I P S जो Display है उसका जो व्यूइंग एंगल है वो बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। अगर आप साइड से देखोगे कोई भी वीडियो कोई भी पिक्चर उसमें आपको कोई भी ब्लैकिश जो ग्रेडियंट मिलता है वो आपको देखने को नहीं मिलता है। सो दोस्तों I P S जो Display है उसको ही आपको लेना पड़ेगा, वही आपके लिए बेस्ट Display है।
एलसीडी Display आप मत लीजिए अभी के टाइम में। सो दोस्तों नेक्स्ट जो है वो है Graphics. आपका laptop में आप अगर गेम खेलना चाहते हो, हाई एंड कुछ वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो, तो आपके लिए Graphics एकदम मस्ट है, मैंडेटरी है। तो आपको कोई भी ऐसा Graphics वाला जो laptop होता है two G B four G B जो Graphics है, तो आप ये ले सकते हो। तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐसा बहुत सारे लैपटॉप्स का लिंक हम दे देंगे, आप वो भी चेक कर सकते हो। मैं इस वीडियो में ऐसा कोई बात नहीं कहेंगे कि ये laptop अच्छा है वो laptop अच्छा है, क्योंकि 2020 में ये जो laptop है ये एक है, 2021 में जो laptop आएगा वो अलग रहेगा। तो इसलिए मैं जो फीचर्स होगा, जो स्पेसिफिकेशन होगा, तो मैं इस वीडियो में कोई भी ऐसा laptop का सजेशन नहीं देंगे। तो आपको एक आइडिया दे रहा हूँ आपका कौन सी laptop लेना चाहिए, कौन सी फीचर्स होना चाहिए, क्या क्या रहना चाहिए उसमें, तो हम यही दे रहा है। एंड दोस्तों लास्ट जो बहुत ही वाइटल जो पॉइंट है वो ये है कि आपको जो भी कैबिनेट देखने को मिलता है laptop का, वो आपको मेटल बॉडी में होगा तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि जो प्लास्टिक का बॉडी है, जो कार्बन फाइबर का बॉडी है, वो 3-4 साल यूज़ करने के बाद वो जो हिंज होता है ना laptop का, वो पूरा टूट जाता है। तो इसलिए आपको मैं प्रेफर करूंगा कि आपको मेटल वाला जो laptop का बॉडी होता है उसको यूज़ करना चाहिए। तो ये बहुत ही अच्छा है, मेटल का जो बॉडी है बहुत ही हल्का भी होता है एंड इसमें बहुत ही हीट जो होता है ये डिक्रीज हो जाता है, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है। तो ये सब टिप्स आप फॉलो करेंगे तो आपका जो भी laptop है, जो भी laptop का परफॉर्मेंस रहेगा वो आपके लिए बेहतर होगा। सो दोस्तों लास्ट में हम एक बात कहना चाहेंगे, आपका जो नीड्स है उसके ऊपर ही आप laptop खरीदे, क्योंकि आपका कोई भी ऐसा काम है जो सिर्फ आप एक टाइपिंग करना चाहते हो, वीडियो देखना चाहते हो एंड इंटरनेट सर्फिंग करना चाहते हो, तो इसके लिए आपको बेस्ट होगा आई थ्री वाला जो laptop है वही आपके लिए बेस्ट है। एंड अगर आप प्रोग्रामिंग करना चाहते हो, कोई भी ऐसा हाई एंड जो वीडियो एडिटिंग है ये सब करना चाहते हो, तो आपको आई फाइव एंड I seven में जाना पड़ेगा। तो अगर आप कोई भी ऐसा स्कूल का जो प्रोजेक्ट वर्क है ये सब करना चाहते हो तो आपको सिर्फ और सिर्फ I three लेना चाहिए, तो आपके लिए बेस्ट होगा। एंड आपका बजट ज़्यादा नहीं है तो आप डेस्कटॉप भी ले सकते हो, ये पोर्टेबल नहीं है, लेकिन आप अगर घर में रहते हो, घर में काम करते हो तो आपके लिए कंप्यूटर बेस्ट होगा उसी बजट में। एंड अगर आप पोर्टेबल यूज़ करना चाहते हो, आप स्कूल में जाते हो, कॉलेज में जाते हो, ऑफिस में जाते हो, घर पे काम करना चाहते हो, तो इसके लिए आपको laptop ही बेस्ट होगा। तो मैं मैं सजेस्ट करूंगा कि आप laptop ले लीजिए। सो दोस्तों मैंने पूरा कोशिश किया आपको बताने का कि आपको कौन सा laptop लेना चाहिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो अभी ये वीडियो को फटाफट लाइक कर दो एंड कमेंट बॉक्स में लिख दो ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो अगर ये वीडियो को अच्छा लगा है तो आपका फ्रेंड्स के साथ भी आप शेयर कीजिए। एंड आप मेरे चैनल में न्यू है तो अभी का भी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं हर दिन ऐसा ही टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बाय, Jay Hind, Vande Mataram.